अगर अमेरिका में 20 में से 13 बोतलें रिसाइकल की जाती हैं तो बताइए कितनी प्रतिशत यानी कि कितनी परसेंट बोतलें रिसाइकल की जाती हैं? तो प्रत्येक 20 में से 13 बोतलें रिसाइकल की जाती हैं, इसलिए यह हो जाएगा 13 बटा बीस, जिसे हम 13 भाग 20 भी कह सकते हैं। और 13 को 20 से विभाजित यानी कि डिवाइड करने पर उत्तर दशमलव यानी कि डेसिमल संख्या होगा, और फिर दशमलव संख्या को हम आसानी से प्रतिशत में बदल सकते हैं। तो तेरह बटा बीस में हम छोटी संख्या को बड़ी संख्या से विभाजित यानी कि डिवाइड कर रहे हैं, इसलिए उत्तर एक से छोटी संख्या होगा। और क्योंकि उत्तर एक से छोटी संख्या है, इसलिए हम यहां पर दशमलव यानी कि डेसिमल लगाकर शून्य लिख लेते हैं। तेरह बीस से शून्य बार विभाजित होता है, बीस गुणा शून्य हुए शून्य और तेरह घटा शून्य हुए तेरह। अब हम इस शून्य को नीचे लिख लेते हैं। एक सौ तीस बीस से छह बार विभाजित होता है, बीस गुणा छह हुए एक सौ बीस और एक सौ तीस में से एक सौ बीस घटाने पर दस शेष बचता है। अब हम एक और शून्य को नीचे लिख लेते हैं। सौ बीस से पांच बार विभाजित होता है, बीस गुणा पांच हुए सौ। तो तेरह बटा बीस को दशमलव में बदलने पर यह हो जाएगा शून्य दशमलव छह पांच और प्रतिशत यानी कि परसेंटेज में बदलने के लिए हम इस संख्या को सौ से गुणा करेंगे या फिर दशमलव को दो स्थान दाईं ओर खिसकाएंगे तो यह हो जाएगा पैंसठ प्रतिशत। आप इसे एक और तरीके से भी हल कर सकते थे। आप ऐसे भी सोच सकते थे कि क्योंकि प्रतिशत का मतलब है प्रति एक सौ, इसलिए तेरह बटा बीस कितने बटा सौ के बराबर होगा? यहां पर बीस से सौ पर जाने के लिए हम इसे पांच से गुणा करेंगे, इसलिए हम अंश यानी कि न्यूमरेटर को भी पांच से गुणा कर लेते हैं। तेरह गुणा पांच हुए पैंसठ। तो इस तरीके से आप इसे काफी तेजी से हल कर सकते हैं, क्योंकि यहां पर सौ को बीस से आसानी से विभाजित किया जा सकता है। हमने यहां बीस को पांच से गुणा किया है और इसलिए तेरह को भी पांच से गुणा किया है। तो एक बार फिर ये हो जाएगा पैंसठ बटा सौ, जो कि पैंसठ प्रतिशत के समान है। मैं यहां प्रतिशत का चिन्ह लगा देता हूं। ध्यान रखें कि प्रतिशत का मतलब होता है प्रति एक सौ, इसलिए ये पैंसठ प्रति एक सौ है, यानी कि पैंसठ प्रतिशत है।